RUSSIA ने यूक्रेन पर हमला करके अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मारी है। कैसे, आइए देखते हैं। ये है विक्ट्री डे परेड 2015 और ये है सेम परेड इन 2023। 2012 से 2016 तक ग्लोबल वेपन सप्लाई में RUSSIA का शेयर 23% था और अब ये शेयर 16% है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक Russia second largest arms exporter का पद भी खोने वाला है। RUSSIA का long term customer Armenia India से नए वेपन्स खरीद रहा है। सेम स्टोरी है long term Russian ally Serbia की, जो फ्रांस से जेट्स खरीद रहा है। फिलीपींस ने भी RUSSIA के साथ एक आर्म्स डील कैंसिल कर दिया। लेकिन ये सब हो क्यों रहा है? जब से वॉर शुरू हुई है RUSSIA 6000 मिलिट्री इक्विपमेंट्स खो चुका है, जिसमें करीब 2000 टैंक्स भी शामिल हैं। नए वेपन्स बनाने के लिए चाहिए माइक्रोचिप्स, इंजन्स और दूसरी टेक्नोलॉजी। बियरिंग्स की शॉर्टेज की वजह से नए टैंक्स और एयरक्राफ्ट्स नहीं बन पा रहे हैं
That this means that Russia is having to dip so far back into its historical stockpiles that it's bringing out 80-year-old tanks onto the battlefield.
और इसलिए RUSSIA पुराने सोवियत एरा टैंक्स यूज करने को मजबूर है। क्या से क्या हो गया। और इस शॉर्टेज का रीजन है वेस्टर्न सैंक्शंस। यूएस, यूके और ईयू ने RUSSIA पर जमकर सैंक्शंस लगाए हैं, जिनमें financial, oil and gas, goods and services और इंडिविजुअल सैंक्शंस इंक्लूडेड हैं। इन सैंक्शंस की वजह से RUSSIA जो सेमीकंडक्टर्स यूएस, यूके और ईयू से इंपोर्ट्स करता था वो नहीं कर पा रहा और सेमीकंडक्टर्स की कमी की वजह से प्रिसिजन मिसाइल्स का यूज नहीं कर पा रहा है। नए मिलिट्री इक्विपमेंट्स सिर्फ यूक्रेन में वॉर के लिए ही नहीं जरूरी है, बल्कि एक्सपोर्ट्स के लिए भी जरूरी है। इस शॉर्टेज की वजह से RUSSIA अपने ज्यादातर मिलिट्री डील्स में डिले कर रहा है। इस साल मार्च में ही इंडियन एयरफोर्स ने भी कहा था कि RUSSIA वाइटल मिलिट्री सप्लाईज में देरी कर रहा है, जिससे आईएएफ को परेशानी हो रही है। आईएएफ के मेन फाइटर जेट्स में रशियन मेड Su-30 MKI और MiG-29 शामिल है और इनके स्पेयर पार्ट्स के लिए इंडिया रशियन सप्लाईज पर डिपेंडेंट है। इन सैंक्शंस का एक नुकसान ये भी है कि अगर कोई भी कंट्री RUSSIA से वेपन खरीदेगी और इसके बदले में पेमेंट डॉलर्स में करेगी तो यूएस उस कंट्री पर भी सैंक्शन लगा सकता है और इसलिए भी कंट्रीज RUSSIA के साथ अब डील करने से कतरा रही हैं। इसका साफ एग्जाम्पल फिलीपींस में देखने को मिला था। फिलीपींस RUSSIA से 237 मिलियन डॉलर्स में हेलीकॉप्टर्स खरीदने की डील साइन कर चुका था, लेकिन वेस्टर्न सैंक्शंस के डर से उसने ये डील कैंसिल कर दिया। इंडिया को भी RUSSIA को S-400 missile defence system के बदले में $2 बिलियन देने हैं, लेकिन यूएस डॉलर्स का यूज करने पर सैंक्शन लगने का डर है और इसलिए कोई और राउट ढूंढने की कोशिश हो रही है। और दूसरा रीजन है ये पिक्चर्स जो कि RUSSIA की वीक मिलिट्री इक्विपमेंट्स को एक्सपोज करते हैं। RUSSIA के सबसे एडवांस्ड एयरक्राफ्ट में से एक Su-35 को यूक्रेन की एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल ने शॉट डाउन कर दिया। यूक्रेन आर्म्ड फोर्सेस ने ब्लैक सी में RUSSIA के गाइडेड मिसाइल क्रूजर मॉस्कोवा को भी डुबा दिया था और इसे largest naval vessel to be destroyed since the Second World War का टैग भी दिया था। RUSSIA के पास टोटल करीब 4500 टैंक्स थे, उनमें से RUSSIA अब तक 2000 टैंक्स वॉर में खो चुका है। इन सभी इवेंट से RUSSIA के मिलिट्री इक्विपमेंट्स की डिमांड तो लो हो ही रही है, साथ ही यूएस और यूके के इक्विपमेंट्स की डिमांड बढ़ भी रही है, क्योंकि यूक्रेन इन कंट्रीज के वेपन्स का यूज करके ही RUSSIA को वॉर में चैलेंज कर रहा है। तीसरा रीजन है इंडिया और चाइना जैसी कंट्रीज का डिफेंस में लोकल प्रोडक्शन बढ़ाने पर फोकस। हालांकि इंडिया अभी भी दुनिया में सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर है और इंडिया सबसे ज्यादा वेपन्स RUSSIA से ही खरीदता है, लेकिन फिर भी पहले के मुकाबले इंडिया का वेपन इंपोर्ट 11% कम हुआ है। और जहां पहले RUSSIA इंडिया के टोटल आर्म्स इंपोर्ट में 64% अकाउंट करता था, वहीं उसका शेयर घटकर 45% ही रह गया है। इसके अलावा इंडिया अपनी डोमेस्टिक डिफेंस इंडस्ट्री को बढ़ाने की पूरी तैयारी कर रहा है। 2022 में इंडिया के टोटल डिफेंस बजट का 68% खर्च डोमेस्टिक इंडस्ट्री में किया गया था और 2023 में इसे बढ़ाकर 75% करने की योजना है। इन सभी रीजंस की वजह से Russia second largest arms exporter के रूप में अपना प्लेस धीरे धीरे खोता हुआ नजर आ रहा है। 2015 में दुनिया के आर्म्स ट्रेड में 33% शेयर यूएस का था, 25% शेयर RUSSIA का था, 5.9% शेयर चाइना का था और 5.6% शेयर फ्रांस का था। और अब ग्लोबल आर्म्स ट्रेड में यूएस का शेयर 40% है, जबकि RUSSIA का शेयर सिर्फ 16% है। फ्रांस का शेयर बढ़कर 11% हो गया है और चाइना अभी भी 5.2% पर ही है। इससे ये पता चलता है कि RUSSIA का इन्फ्लुएंस एज आर्म्स एक्सपोर्टर धीरे धीरे घट रहा है और फ्रांस उसको रिप्लेस करने की कोशिश में लगा हुआ है। ये इस बात से भी एविडेंट है कि RUSSIA के टॉप कस्टमर्स में इंडिया और इजिप्ट शामिल हैं और फ्रांस के कस्टमर्स में भी इंडिया और इजिप्ट शामिल है। मतलब फ्रांस उन्हीं कंट्रीज को टारगेट कर रहा है जो पहले रशियन कस्टमर्स थे। RUSSIA के आर्म्स एक्सपोर्ट के घटने से ग्लोबली काफी बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। RUSSIA दुनिया की 11th बड़ी इकोनॉमी है, लेकिन इसके बावजूद काफी इन्फ्लुएंशियल सुपर पावर है। इसके मेन रीजन है RUSSIA की सॉफ्ट पावर, जो उसे दूसरे देशों पर काफी इन्फ्लुएंस प्रोवाइड करती है और ये सॉफ्ट पावर आती है RUSSIA के आर्म्स ट्रेड से। इंडिया जैसे देश जो काफी ज्यादा रशियन वेपन्स पर डिपेंडेंट हैं, वो RUSSIA के खिलाफ कोई भी कदम उठाने से पहले ये जरूर सोचते हैं कि अगर RUSSIA ने उनके वेपन्स के जरूरी पार्ट्स की रिप्लेसमेंट या टेक्नोलॉजी में अपडेट्स को रोक दिया तो उनका कितना नुकसान होगा, क्योंकि वेपन्स सेल के बाद उन वेपन्स के पार्ट्स खराब होने पर दोबारा खरीदने की जरूरत पड़ती है और खराब रिश्ते होने के कारण अगर पार्ट्स रिप्लेस नहीं हो सके तो वेपन्स में की गई ह्यूज इन्वेस्टमेंट्स बेकार हो सकती है। ऐसे में ये तो साफ है कि कोई भी इंडिपेंडेंट कंट्री चाइना के वेपन्स में इन्वेस्ट नहीं करेगी, लेकिन फ्रांस और इटली जैसे देशों पर विश्वास किया जा सकता है। और ये भी साफ है कि जो भी देश RUSSIA की जगह लेगा वो भी RUSSIA की ही तरह उस सॉफ्ट पावर को एंजॉय करेगा जो अब तक RUSSIA करता आ रहा है। इंडिया भी इस रेस में दौड़ रहा है। हालांकि अभी हम टॉप 25 आर्म्स एक्सपोर्टर्स के लिस्ट में भी नहीं आते, लेकिन आने वाले वक्त में स्थिति बदल भी सकती है। इस वीडियो के लिए इतना ही। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए the blink by Shivam Pandey.